हेलो फ्रेंड्स, वेलकम here. कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing good. मैं फिर से आ गई आप लोगों के लिए न्यू pickapile reading लेकर, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कि अगर आप लोग soulmate कनेक्शन में हैं, ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, या फिर जिस भी पर्सन के लिए आप बहुत केयर केयरिंग हैं, बहुत टेंस्ड हैं, चाहे वो आपके हस्बैंड हैं, आपकी वाइफ हैं, आपके बॉयफ्रेंड है, गर्लफ्रेंड है, uh, आप लोगों का कनेक्शन soulmate कनेक्शन है, soulmate कनेक्शन है, एक्स है, जो भी आपकी लाइफ में है, जिनके भी बारे में आप सोचते हैं, वो पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं, उनकी करंट फीलिंग्स क्या हैं, उनके हिडन फीलिंग्स क्या हैं, उनके मैसेजेस क्या हैं, डिवाइन आपको क्या guidance देना चाहती है, डिवाइन आपको क्या संदेश देना चाहती है, ये सब चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। Pile number one is be assertive and pile number two is peaceful resolution. आपको जो सा भी पाइल बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है, आपको वही चूज़ करना है एंड अपने पाइल पे डायरेक्टली जाकर इस वीडियो को देखना स्टार्ट करना है। I am damn sure कि ये रेजोनेट करेगी आपसे। Welcome pile one, जिन्होंने भी असर्टिव का कार्ड चूज़ किया है। तो यहाँ पे एंजल्स आपको कहना चाहते हैं कि परिस्थितियाँ हमेशा फेवर में नहीं हैं, बहुत अप्स एंड डाउन्स आपने लाइफ में देखे हैं, बट आप ऑलरेडी हमेशा से पॉजिटिव रहे हैं अपने relationship के लिए। आप फुल होपफुल रहे हैं, आप ऑप्टिमिस्टिक रहे हैं, आपने कभी भी गिव अप नहीं किया और यही आपके लिए मैसेज भी है कि गिव अप ना कीजिए। अभी अगर सिचुएशन वर्स है या फिर अभी सिचुएशन फेवर में नहीं है तो इन फ्यूचर डेफिनेटली हो जाएगी। एंड देखते हैं आपके कार्ड्स क्या बताते हैं। फर्स्ट कार्ड है आपका ten of rods. Aries, Leo, Sag, आप या आपके partner sun, moon, Venus, rising sign में हो सकते हैं। Taurus, Virgo, Capricorn, oh my god, present energies ही ऐसी हैं जिसमें डिवाइन आपको कहती है कि आप गिव अप ना करें। प्रेजेंट एनर्जीज में ही आप और आपके पार्टनर्स बहुत ज़्यादा ओवर बर्डन फील कर रहे हैं, ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ फील कर रहे हैं, थके हुए फील कर रहे हैं, टायरी फील कर रहे हैं। फाइनेंशियल क्राइसिस आप या आपके पार्टनर या फिर आप दोनों को बहुत परेशान कर रहे हैं, जिसकी वजह से हो सकता है आफ्टर मैरिज भी आपके लाइफ में उथल पुथल मच गई हो, या फिर अगर मैरिज नहीं हुई है तो भी चीज़ें मैरिज तक नहीं जा रही और ही प्रॉब्लम्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं, फाइनेंस की, कैरियर की, फैमिली की। क्वीन ऑफ सॉर्ड्स, जहाँ फैमिली का नाम लिया वहाँ क्वीन ऑफ सॉर्ड्स भी आ गई, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस। आपकी मदर या फिर आपके पार्टनर की मदर रेडी नहीं है इस रिश्ते के लिए, या फिर अगर आप लोग ऑलरेडी मैरिड हैं तो आपके पार्टनर की मदर या फिर आपकी मदर आपके पार्टनर को या फिर आपको पसंद नहीं करती हैं, ऐसी सिचुएशन यहाँ पर है। Your next card is knight of swords, which is again implying कि आप लोगों का कनेक्शन ऐसा है कि एक पर्सन बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट है, एक पर्सन बहुत ज़्यादा एफर्ट लगा रहा है, एक पर्सन बहुत ज़्यादा पेन सह रहा है, एक पर्सन बहुत ज़्यादा दर्द सह रहा है, एक पर्सन बहुत ज़्यादा फॉलो कर रहा है, एक पर्सन बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगा रहा है, थक गया है काम करते करते, लेकिन दूसरा पर्सन जो है वहीं के वहीं खड़ा है, कुछ नहीं कर पा रहा, right. And your third card is which is again implying the same कि ये पर्सन आपको दूर से देखते हैं, ये पर्सन आपको दूर से स्टॉक करते हैं, स्पाई करते हैं, आपके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं और उसे आपके बारे में डिस्कस करते हैं, लेकिन अपनी मदर से डरते हैं, अपनी फैमिली से डरते हैं। ये उन लोगों के लिए है जो अनमैरिड हैं, जिन लोगों का ऑनलाइन कनेक्शन हुआ है। अभी इस पर्सन को फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहे हैं, मदर इशू है, फैमिली इशू है। ये पर्सन आपको दूर से देख रहे हैं, स्पाई कर रहे हैं, स्टॉक कर रहे हैं, लेकिन इन्हें इतनी हिम्मत नहीं हो पा रही है कि आगे बढ़कर रिश्ता लेकर आएँ, राइट। तो ये एक ऐसे पर्सन हैं, ये मेल हैं या फीमेल हैं, जो भी हैं, आपकी तरफ पूरी तरह से पीठ करके खड़े हैं। हो सकता है कि आप लोग फ़िलहाल नो कम्युनिकेशन जोन में हो, नो कॉन्टैक्ट जोन में हो, या फिर बहुत लेस कॉन्टैक्ट हो, जिसमें ऐसा लगता हो कि क्या है ये कॉन्टैक्ट, ये कॉन्टैक्ट भी कोई कॉन्टैक्ट है, hi hello how are and then stop. फिर वन मंथ बाद हो वन मंथ बाद बात हो रही है, डेढ़ महीने बाद बात हो रही है, अच्छे से हो रही है, फिर देन फिर एक डेढ़ दो महीने का पॉज। तो ऐसी आप लोगों की सिचुएशन हो सकती है कि आज तो अच्छे से बात हो गई, लगा सब कुछ ठीक हो रहा है, देन फिर डेढ़ दो महीने का, हफ्ते का, दस दिन का पॉज, पता ही नहीं कि पर्सन कहाँ है, क्या कर रहे हैं, राइट। अगर बात की जाए इस पर्सन की करंट फीलिंग्स की, तो करंट फीलिंग्स इसकी ये है कि ये आपको लेके बहुत पैशनेट फील कर रहे हैं, रोमांटिक फीलिंग्स इनकी आपको लेकर बहुत ज़्यादा हैं, इमोशनल कनेक्शन यहाँ पर कम है, प्रैक्टिकल ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा है, ओवर थिंक ये पर्सन बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं, स्टेप कम ले रहे हैं बिकॉज ऑफ इनकी फैमिली इशू। इनकी फैमिली ऐसी है कि जो आपकी तरफ इनको बढ़ने नहीं दे रही है। अगर आफ्टर मैरिज भी आप सेपरेटेड हैं तो अपनी फैमिली की वजह से ये आपकी तरफ चाहकर भी नहीं बढ़ पा रहे हैं, ठीक है। स्कॉर्पियो भी हो सकते हैं आप या आपके पर्सन। ये पर्सन इस रिश्ते में न्यू बिगनिंग चाहते हैं, इस रिश्ते में लीप ऑफ फेथ चाहते हैं, इस रिश्ते में रिस्क लेना चाहते हैं, आपको प्रपोज करना चाहते हैं, आपको कमिट करना चाहते हैं, रिश्ते को मैरिज तक, रिकन्सिलेशन तक, रीयूनियन तक ले जाना चाहते हैं, अपने घर वालों को मनाना चाहते हैं, बट स्टिल तो यहाँ पे जो एनर्जीज़ हैं वो ऐसी हैं कि ये पर्सन बहुत कुछ चाहते हैं और ये पर्सन एक ऐसी लाइफ आपके साथ जीना चाहते हैं जहाँ इनकी फैमिली का इनकी लाइफ में कोई इंटरफेयर ना हो, ठीक है। ये आपको मैसेज करना चाहते हैं, प्लीज़ बी पेशेंट, प्लीज़ आप पेशेंट रहिए, आप अपने पेशेंस मत खोइए, आप अपना लीप ऑफ फेथ मत खोइए, आप असर्टिव रहिए, आप पॉजिटिव रहिए। ये पर्सन आपके लिए डेफिनेटली कोई ना कोई स्टेप ज़रूर लेंगे, क्योंकि नेक्स्ट कार्ड है हमारा सिक्स ऑफ रोड्स, जो कि इन इस पर्सन के कॉन्फिडेंस को बताता है।
Knight of rods. तो ये पर्सन कहना चाहते हैं कि आप विश्वास रखिए इस जर्नी पर, खुद पर, इन पर, इनके कनेक्शन पर। ये पर्सन आपके बिना नहीं रह सकते। ये पर्सन आपको अपने विश फुलफिलमेंट मानते हैं। ये पर्सन आपको विन करना चाहते हैं, आपको जीतना चाहते हैं। एंड ये पर्सन फैमिली को मना लेंगे। एंड फाइनली ये पर्सन आपके पास एक प्रपोजल, एक रिश्ता, एक कमिटमेंट, एक रिकन्सिलेशन, एक रीयूनियन का या फिर एक कंप्रोमाइज़ का प्रस्ताव लेकर आएंगे, जिससे आपकी लाइफ आगे स्मूथ हो जाएगी। तो ये पर्सन कहते हैं कि पेशेंस रखो, उनका विश्वास रखो, वो अपनी फैमिली को आपके लिए रेडी कर रहे हैं, वो हाथ पे हाथ रख के नहीं बैठे हैं। बस आपको वो भी सब कुछ खुल के इसलिए नहीं बता रहे क्योंकि वो नहीं चाहते कि आप बहुत ज़्यादा होपफुल हो जाओ और बाद में आपको बहुत ज़्यादा पेन हो, बिकॉज अभी उन्हें पता है कि टाइम लगेगा और उन्हें ये भी पता है कि उनकी फैमिली ईजिली नहीं मानेगी, क्योंकि आप इस सिचुएशन में हो जिसके पास सब कुछ है, ओवरऑल ग्रोथ है, लेकिन तब भी आपको इस पर्सन का बेसब्री से वेट है। आप बहुत सैड हो, बहुत टाइम से वेट कर रहे हो, बहुत टाइम से एफर्ट लगा रहे हो, बट रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं। तो ये पर्सन कहना चाहते हैं कि प्लीज़ इन पे भरोसा रखो, खुद पे भरोसा रखो। ये फैमिली को मना रहे हैं, ये फाइनेंशियल ग्रोथ कर रहे हैं, ये इस रिश्ते को एक अच्छे मुकाम तक ज़रूर लेकर जाएंगे, लेकिन अभी पेशेंस रखने की ज़रूरत है, टाइम देने की ज़रूरत है, पॉजिटिव रहो। तो ये सब इनके मैसेजेस हैं आपके लिए। एंड करंट फीलिंग्स ये हैं कि आपको लेकर बहुत पैशनेट हैं, बहुत ज़्यादा soch rahe हैं, चीज़ों को कमिटमेंट तक, रिकन्सिलेशन तक, मैरिज तक लेके जाना चाहते हैं। एंड ये कहना चाहते हैं आपको कि आप बहुत स्वीट हो एंड आपसे अच्छी वाइफ या फिर आपसे अच्छे हस्बैंड इन्हें नहीं मिल सकते। तो ये थे इनके मैसेजेस, इनकी थिंकिंग, इनके थॉट, इनकी बातें, इनके हिडन फीलिंग्स एंड इनकी करंट फीलिंग्स फॉर यू। अगर बात की जाए कि ये पर्सन आपको किस रूप में देखते हैं या आपके bare mein kya सोचते हैं, तो ये यही सोचते हैं कि आप इंडिपेंडेंट हो, वेल मैच्योर हो, वेल बिहेव हो, मैनरेबल हो, बहुत इनोसेंट हो एंड बहुत स्वीट हो। इन, आपसे अच्छा पार्टनर इन्हें कभी नहीं मिल सकता। अगर ये अपनी मम्मी की परमिशन से भी कोई पार्टनर सर्च करेंगे तो वो भी पार्टनर आपके जैसा नहीं होगा, right. Thank you so much for watching pile one. I hope कि चीज़ें रेजोनेट की होंगी। फॉर मोर क्लैरिटी आप लोग पर्सनल पेड रीडिंग्स बुक करा सकते हैं। Bye for now, have a good day, take care. Welcome pile two, जिन्होंने पीसफुल रेजोल्यूशन का कार्ड चूज़ किया है, जो कि ये इम्प्लाई कर रहा है कि बहुत टाइम से आप चीज़ों को बैलेंस करने में लगे हैं, बहुत टाइम से आप चीज़ों का वेट करने में लगे हैं, बहुत टाइम से आपने डिवाइन को सरेंडर कर दिया है, आपने गुस्सा दिखाना बंद कर दिया है, आपने लड़ाई झगड़ा बंद कर दिया है, आपने नाराज़ होना बंद कर दिया है। अब आपको वेट है आपके पार्टनर के नेक्स्ट स्टेप का, राइट। तो देखते हैं इनकी हिडन फीलिंग्स क्या हैं, इनके करंट थॉट्स क्या हैं, फ्यूचर में क्या स्टेप लेंगे एंड ऑल। तो your first card is the death card. Scorpio हो सकते हैं आपके person, sun moon Venus rising sign में। The world, knight of cups, The Temperance and Ten of Swords. Aries, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Pisces, Scorpio. Scorpio already मैंने बोला। तो सन मून वीनस राइजिंग में आप या आपके पर्सन हो सकते हैं जोडियक साइन से बिलोंग करते हो। ट्रांसफॉर्मेशन चल रही है आपके रिश्ते के दरमियान, ये कार्ड्स मुझे ये बताते हैं। You guys are in soulmate connection and इस रिश्ते में एक ट्रांसफॉर्मेशन चल रही है। एक ऐसी ट्रांसफॉर्मेशन जहाँ पे आप पोज लेके बैठे हो, एक स्टेप पीछे करके बैठे हो। अब आपने एफर्ट्स लगाने कम कर दिए हैं और ऑलमोस्ट बंद कर दिए हैं। आप गो विद द फ्लो का की स्ट्रेटजी फॉलो कर रहे हो एंड ये पर्सन की लाइफ में एक अजीब सी उथल पुथल मच गई है। काफ़ी नेगेटिव चीज़ों का दी एंड हो रहा है और एक न्यू बिगनिंग स्टार्ट हो रही है। दैट मीन्स आपके पर्सन की लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन चल रही है। अब वो रिकन्सिलेशन करना चाहते हैं। उनकी करंट फीलिंग्स ये हैं कि वो रिकन्सिलेशन करना चाहते हैं, समझौता करने चाहते हैं, चीज़ों को दोबारा पॉजिटिव वे में आगे बढ़ाना चाहते हैं। जिन अपनों के लिए इन्होंने इस रिश्ते को डिले किया हुआ था, आपको छोड़ा हुआ था, आपको साइड में रखा हुआ था, आप लोगों का सेपरेशन फेज आया हुआ था, उन्हीं लोगों से इन्हें धोखा मिला है और उन्हें इस चीज़ का अच्छी तरह से रियलाइजेशन है। ये पर्सन अब आपकी तरफ बिल्कुल आ, कहते हैं ना रिकवर होके आने वाले हैं, जिसमें इनका एटीट्यूड चेंज होगा, इनकी फीलिंग्स चेंज होगी, सरेंडर करके आपकी तरफ आएंगे एंड बदल के आपकी तरफ आएंगे, ट्रांसफॉर्म होके आपकी तरफ आएंगे एंड चीज़ों को बैलेंस करेंगे, आपके रिश्ते में एफर्ट्स लगाएंगे। एंड अब ये पर्सन इमोशनली आपसे लव करते हैं, आपको मिस कर रहे हैं, आपको इमोशनली फील कर रहे हैं एंड ये पर्सन बाय हार्ट सॉरी बोलना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं एंड आपको कहना चाहते हैं कि आपको छोड़कर इन्होंने किसी और को अपनाया था, जिसका इन्हें बहुत ही दुख है और जिसने उन्हें धोखा दिया है। फाइनली इन्हें समझ में आ गया है कि आप ही इनके लिए बेस्ट थे, आप ही इनके लिए बेस्ट हो, आप ही इनके लिए बेस्ट रहोगे। ये पर्सन आपको अपना संसार मानते हैं, ये पर्सन आपको अपनी दुनिया मानते हैं। अब ये पर्सन को अपनी गलती का रिग्रेट है, इस पर्सन को अपनी गलती का रिग्रेट है। करंटली ये बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहे हैं, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा होपलेस हैं, परेशान हैं, बट बहुत जल्दी एक न्यू बिगनिंग आपके रिश्ते में आ रही है, जिसमें रिकनसाइल होगा, एंजल्स का आशीर्वाद होगा, जजमेंट, चीज़ें मैरिज तक, रिकन्सिलेशन तक, रीयूनियन तक और कमिटमेंट तक जाएंगी। जस्टिस मिलेगा आपको थ्रू डिवाइन, डिवाइन आपके साथ न्याय करेगी। इस पर्सन को Five of cups. इस पर्सन की फीलिंग्स ऐसी है कि अब इन्हें आपके बिना कुछ अच्छा नहीं लग रहा, ये आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। अब ये पर्सन अपनी ईगो को छोड़ना चाहते हैं और आपके साथ एक बोल्ड स्टेप लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं। अब इस पर्सन को आपके प्यार की अहमियत पता है, अब इस पर्सन को आपकी वैल्यू पता है। अब ये पर्सन लाइफ में आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, इस रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहते हैं, या आपको सॉरी बोलना चाहते हैं और कहना चाहते हैं कि मैं भटक गया था या मैं भटक गई थी, बट अभी इन्हें बहुत रिग्रेट है। ये बाय हार्ट वापस आना चाहते हैं, बाय हार्ट सॉरी कहना चाहते हैं, चीज़ों को सॉर्ट आउट करना चाहते हैं, एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं और ये आपको कहना चाहते हैं कि मैं ही नादान था या फिर मैं ही नादान थी जो इस कनेक्शन की इंपॉर्टेंस को समझ नहीं पाया और इसे मैंने लॉस्ट कर दिया। और अब ये चाहते हैं एक पैशनेट कनेक्शन विद यू, एक divinely guided connection with you, और एक ऐसा कनेक्शन जिसमें एक न्यू बिगनिंग हो और एक न्यू ग्रोथ हो। लेकिन अभी भी ये थोड़े से स्टक हैं, इनको समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या मुंह लेकर आपकी तरफ आए एक्चुअल में, बट स्टिल ये आना चाहते हैं, ये आना चाहते हैं। बहुत जल्दी ये हिम्मत जुटा लेंगे, बहुत जल्दी ये सॉलिड और बोल्ड डिसीज़न ले लेंगे, बहुत जल्दी ये आगे बढ़ेंगे, सॉरी बोलेंगे एंड आपको बताएंगे कि आपसे कितना लव करते हैं। ये भी बताएंगे कि जब इन्होंने आपको छोड़कर किसी और को एक्सेप्ट किया तो वहाँ इनको बहुत पेन मिला है, धोखा मिला है। एंड ये भी बताएंगे कि इन्हें, इन्होंने आपको हर्ट किया था जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा सॉरी हैं। लेकिन डेफिनेटली ये पर्सन नेक्स्ट स्टेप लेंगे, डेफिनेटली 110% श्योर ये पर्सन आप, आपकी तरफ आना चाहते हैं, रिकन्सिलेशन, रीयूनियन, कमिटमेंट, मैरिज करना चाहते हैं एंड आपके साथ मिलकर कंधे से कंधा मिलाकर अपनी बची हुई रेस्ट लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं। तो ये थी जिन्होंने पाइल टू चूज़ किया उनके लिए रीडिंग। एंड डिवाइन आपको कह रही है कि आप पीसफुल रेजोल्यूशन कर रहे हो, दैट मीन्स इस पर्सन से आपने स्टेप बैक ले लिया है, लेकिन आप डिवाइन से प्रेयर्स कर रहे हो, मैनिफेस्टेशन कर रहे हो एंड इस पर्सन के आगे आपने रोना, गिड़गिड़ाना, मिन्नतें मांगना, तरले, अ, निकालना बंद कर दिया है और अब आपने चीज़ें डिवाइन को सरेंडर कर दी हैं, जिसकी वजह से डिवाइन आपको ये ब्लेसफुल रिलेशनशिप प्रोवाइड कर रही है। आई होप कि रीडिंग रेजोनेट की है। If it really does, don't forget to thumbs up and share this in your group. And for more clarity, you can book your personal paid readings. Bye for now. Have a good day. Take care.